नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त की ब्रेकिंग NEWS सामने आई है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने UCC पर समर्थन देने का ऐलान कर दिया। इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं। और देखिए यहां पर विपक्ष को करारा तमाचा इसलिए क्योंकि लगातार विपक्षी पार्टी ये कह रही है भाजपा इस पर राजनीति कर रही है, केंद्र सरकार UCC पर राजनीति कर रही है और कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक को इससे काफी नुकसान झेलना पड़ेगा।
यदि यहाँ सभी धर्मों के मानने वाले लोगों पर हर मामले में एक समान कानून लागू होता है तो उससे देश कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूती होगा। साथ ही लोगों में आपसी सांप्रदायिक सद्भाव व भाईचारा आदि भी पैदा होगा। ये बात भी कई हद तक सही है, जिसे खास ध्यान में रखकर ही भारतीय संविधान की धारा 44 में समान सिविल संहिता यानी कि Uniform Civil Code UCC को बनाने पर प्रयास वर्णित है। इसके साथ ही यहाँ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हमारी पार्टी समान सिविल संहिता यानी कि UCC को लागू करने के विरुद्ध नहीं है, बल्कि भाजपा व इनकी सरकार के इसको देश में लागू करने के तौर तरीकों से सहमत नहीं है।
देखिए यहां पर देश के सभी नागरिक के लिए एक समान कानून लाने का ऐलान किया गया है और देखिए ये जल्द लागू भी हो जाएगा। अभी लगातार लोगों से रिव्यू लिया जा रहा है और इस पर केंद्र सरकार तत्पर काम करवा रही है। कई आयोगों को इस पर निमंत्रण दे दिया गया कि सभी आयोग, देश के जितने आयोग हैं वो अपने अपने प्रतिनिधियों को लाएं और UCC पर आम लोगों से, आम जनता से उनकी राय लें। अब यहां पर देखिए एक तरफ राय भी ली जा रही है और यहां मायावती का समर्थन, ये अब तक की सबसे बड़ी खबर इसलिए क्योंकि यहां पर तमाम ऐसी विपक्षी पार्टी है जो बीएसपी के इस ऐलान से खुश तो जरूर नहीं होगी। अब ये दुखी चल रही होगी कि कैसे बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने ऐलान कर दिया है। आगे आपको मैं ये भी बता दूं किस तरीके से लगातार इस पर राजनीति कर रही विपक्षी पार्टियों को यह तगड़ा झटका है। देखिए अब मैं आपको बताती हूं मायावती ने क्या कहा है। मायावती ने साफ कह दिया है कि हमारी पार्टी UCC के खिलाफ नहीं है, UCC के कार्यान्वयन के खिलाफ नहीं है, लेकिन जिस तरह से भाजपा देश में समान नागरिक कानून को लाने की कोशिश कर रही है, हम उसका समर्थन नहीं कर रहे हैं। मायावती ने कहा इस मुद्दे का राजनीतिकरण करना और जबरदस्ती UCC को देश में लागू करना ठीक नहीं है। देखिए यहाँ हालांकि मायावती ने विपक्ष का किरदार भी निभाया है कि किस तरीके से यहाँ पर राजनीति करना सही नहीं है और भाजपा इस पर जबरदस्ती लागू ना करे। यहाँ देखिए भाजपा और केंद्र सरकार की बात करें तो लगातार इस पर लोगों से प्रतिक्रिया ली जा रही है। आगे मैं आपको बता दूं कि मायावती ने क्या कहा। मायावती ने साफ तौर पर यहां अपनी बातों को साफ किया कि भारत में हिंदू, muslim, सिख, ईसाई, पारसी, बौद्ध समेत विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग हैं।
और उनके अलग अलग रस्म रिवाज हैं और इसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। अगर यहाँ पर रहने वाले हर धर्म के लोगों पर समान कानून लागू होता है तो उससे देश कमजोर नहीं बल्कि मजबूत तो होगा और इससे लोगों के बीच आपसी भाईचारा भी बढ़ेगा। ये है बसपा सुप्रीमो मायावती का ऐलान। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि संविधान में भी UCC का जिक्र है, इसको राजनीतिकरण क्यों इसका किया जा रहा है। यानी कि आपको बता दें, ये विपक्ष के तौर पर मायावती जरूर कह रही है कि BJP इस पर राजनीति ना करे, केंद्र सरकार इस पर राजनीति ना करे, लेकिन एक तरफ ये भी बात साफ हो रही है कि उन्होंने कहा ये तो संविधान में है, इसको तो लागू करना चाहिए था। जैसे केंद्र सरकार और आपको बता दें प्रधानमंत्री ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कहा है UCC लागू करने को लेकर और इसी वजह से अब देश में ये जल्द लागू होने वाला है। इससे तमाम विपक्षी पार्टियों में खलबली मची हुई थी। आपको बता दें कि मायावती ने कहा कि संविधान की धारा UCC को बनाने का जिक्र किया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार जो है वो UCC को चर्चा का विषय बनाकर ध्यान भटकाने की राजनीति कर रही है और UCC का उल्लेख पहले से ही संविधान में है, यानी कि साफ है यहाँ UCC का उल्लेख संविधान में बताकर मायावती ये बोलने का प्रयास कर रही हैं इसको तो किसी हाल में लागू करना चाहिए। अब देखिए राजनीति में हर बात की दो अर्थ निकाले जाते हैं। मायावती ने कहा कि इसको लागू करने का जो समर्थन है वो बीएसपी कर रही है, लेकिन भाजपा इसको अभी जो मुद्दा बना रही है वो गलत है। आगे मैं आपको बता दूं, आम आदमी पार्टी ने कभी सपोर्ट किया तो कभी sanjay singh ने इसको लेकर विरोध किया है। देखिए आम आदमी पार्टी पर अभी विश्वास करना भी गलत होगा। आम आदमी पार्टी में कई ऐसे नेता हैं जो लगातार Modi विरोध में देश में समान नागरिक कानून को लागू नहीं करना चाहते हैं। देखिए यहां पर आम आदमी पार्टी की बात करें तो राज्यसभा सांसद है संदीप पाठक जी, उन्होंने कहा था कि पार्टी UCC का सैद्धांतिक रूप से समर्थन करती है, जबकि जिस तरीके से sanjay singh ने कहा कि UCC को लेकर कहीं ना कहीं वोट पाने की कोशिश Modi सरकार कर रही है। आगे चलिए, अब चलते हैं पीयूष गोयल की बातों पर। पीयूष गोयल कैबिनेट मिनिस्टर, उन्होंने किस तरीके से UCC पर तमाम विपक्ष को तगड़ा झटका दे दिया।
मुझे लगता है कि Congress और उनके नेता बौखला गए हैं। उनको ध्यान में आ गया है कि समावेशी सभी लोगों को सम्मिलित करके जो समय, एक, एक समय की मांग है आज कि देश को एकजुट किया जाए, देश में एक कानून हो बनाया जाए। ये तो संविधान निर्माताओं ने भी आज से 70 साल पहले हमें directive principles of state policy में, अ, संविधान में दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कई बार, 5 बार अलग-अलग, अ, फैसले सुनाते हुए अपनी बातचीत में कहा कि देश में UCC आना चाहिए। kapil sibal जी भूल रहे हैं कि जितना अल्पसंख्यक समाज के लिए प्रधानमंत्री Modi जी ने 9 वर्ष में किया, शायद ही कोई और सरकार ने इतना किया होगा। सबसे बड़ी बात, हमारी बहनें, बहुओं को, बेटियों को ट्रिपल तलाक से मुक्ति दिलाई, जिससे उनका स्वाभिमान और उनका आत्मविश्वास बढ़ा है। तो मुझे लगता है कि आज देश को एक करने की आवश्यकता है। Congress की जो रणनीतियां इतने वर्षों तक चलती थी 2014 के पहले, जिसमें वो तुष्टिकरण की राजनीति को प्राथमिकता देते थे, समाज को बांट के रखते थे, अल्पसंख्यकों को वोट बैंक के तरह ही देखते थे, अब वो उसका समय पूरा हो गया है। हमारे पास पूरी मेजॉरिटी है और मुझे लगता है कई और पार्टियों में भी ऐसे नेता हैं जो इसको चाहते हैं, जो देशभक्त के हिसाब से चिंता करते हैं कि देश को बांटना नहीं चाहिए, देश को जोड़ना चाहिए। तो मुझे लगता है इसमें कई पार्टियां भाजपा का समर्थन करेगी, Uniform Civil Code का समर्थन करेंगी और ऐसे पूरे देश को एक गठबंधन में बनाने के लिए जो प्रयास है वो सराहनीय है और उसके लिए क्रॉस पार्टी सपोर्ट भी हमें मिलेगा।
सबसे पहले तो Congress पार्टी की बात करूंगी। Congress पार्टी के लिए पीयूष गोयल ने लिखा कि Congress पार्टी की जब बातचीत की गई कि Congress तो लगातार विरोध में है, अब क्या करेगी केंद्र सरकार। पीयूष गोयल ने साफ किया Congress बौखला गई है और कुछ नहीं है, ये बौखलाहट है। जिस तरीके से UCC पर Congress अलग-अलग लोगों को भड़काने का काम कर रही है। पहले भी प्रधानमंत्री भोपाल में मौजूद थे और आपको बता दें कि भोपाल में ही उन्होंने कह दिया था कि UCC पर अल्पसंख्यक को, मुसलमानों को भड़काने का काम जोरों शोरों से हो रहा है, लेकिन हमारी पार्टी एक-एक जनता के पास जाएगी, एक-एक लोग के पास जाएगी और UCC को अपना समझाएगी और UCC को लेकर जन जागरूकता अभियान भी चलाया जाएगा। मतलब देखिए यहाँ पर यानी कि जन जन को जागरूक करना, समान कानून जरूरी है। जैसे Mayawati ने कहा भाईचारा बढ़ेगा, उसी बात को पीयूष गोयल ने दोहराया। आगे मैं आपको बता दूं कि उन्होंने क्या कहा। पीयूष गोयल ने एक तगड़ा झटका विपक्षी पार्टियों को यह बोलकर दे दिया कि हमारे पास बहुमत है, हमारे पास बहुमत है। मुझे लगता है कि अन्य पार्टी के कई ऐसे नेता हैं जो चाहते हैं कि देश को जोड़ना चाहिए। मुझे लगता है कई पार्टी BJP का समान नागरिक संहिता पर समर्थन करेगी। तो देखिए पीयूष गोयल ने भी साफ कह दिया कि कई ऐसी पार्टियां हैं जो समान नागरिक संहिता पर समर्थन कर रही है। हालांकि आपको बता दें शिवसेना की भी चांसेस है, शिवसेना पर उम्मीद ये जताई जा रही है कि शिवसेना इसका समर्थन कर सकती है, यानी एकनाथ शिंदे की सरकार। अब देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि इन्होंने जिस तरीके से कहा पीयूष गोयल ने कि हमें ऐसा लगता है कि क्रॉस समर्थन हमें पार्टियों का मिलेगा, क्रॉस मतलब अपोजिशन का समर्थन UCC पर जरूर मिलेगा। दर्शकों आपको मैं बार बार बता दूं, UCC की चर्चा संविधान के अंदर है। UCC बनाए जाने को लेकर 70 साल पहले ही इसको उल्लेख कर दिया गया था, तो कहां से इसमें कोई गड़बड़ी है? भले हम ये कह सकते हैं कि UCC कानून लाने में सरकार ने थोड़ी देर कर दी, ये देर की है, लेकिन इसके बाद भी लगातार सरकार पर विरोध जताया इसलिए जा रहा है क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव है। सरकार अगर किसी अच्छे कानून को लेकर आती है तो विरोधियों को ये बर्दाश्त नहीं, कतई बर्दाश्त नहीं होगा। और इसी वजह से UCC को मुद्दा बनाया जा रहा है और हर जगह ये कहा जा रहा है, ये देखिए सरकार वोट पाने के लिए सभी नागरिक को बांटना चाहती है, जबकि इसमें सभी नागरिकों को एक समान जोड़ा जाएगा। यहाँ पर लगातार विपक्षी पार्टियां यही कह रही हैं कि सभी धर्म सभी मजहब को अपने अपने रूल्स फॉलो करने चाहिए। UCC आएगा तो कहीं ना कहीं सभी को एक कानून में सम्मिलित होना पड़ेगा, इससे उनका नुकसान होगा, इससे कहीं ना कहीं अपनी विश्वसनीयता जाएगी और अपना जो अधिकार है उसका हनन होगा। ये देखिए, ये बरगलाने की पुरजोर कोशिश है और कहा जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं झूठ में लोगों को भड़काया जा रहा है ताकि लोग इसके समर्थन में ना आए और वही हाल हो जो सीएए के टाइम पर हुआ था। तीन तलाक को लेकर भी पीयूष गोयल ने कहा कि तीन तलाक जब से हटा है तब से देश की महिलाएं खुश हैं। और देखिए जाहिर सी बात है, muslim महिलाओं में इस बात को लेकर केंद्र सरकार का समर्थन है कि तीन तलाक को हटाया गया है। आगे मैं आपको बता दूं, पीयूष गोयल ने कहा कि यह बात संविधान निर्माताओं ने सत्तर साल पहले ही कर दी थी और सुप्रीम कोर्ट ने पांच बार अलग-अलग फैसले सुनाते हुए UCC लाने की बात की है। मतलब देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने पांच बार इसका जिक्र किया है, यानी कि जब देश की सुप्रीम कोर्ट ये जिक्र कर रही है और इसी वजह से केंद्र सरकार इसकी तैयारी कर रही है, तो यहां पर मायावती ने भी झटका दे दिया। अब पीयूष गोयल ने भी बोल दिया कि हमारे पास बहुमत है। देखिए देखने वाली बात होगी कि फिलहाल और कौन-कौन सी पार्टी है जो ये समर्थन में आती है, और तीन चार पार्टियां ऐसी हैं जो कहा जा रहा है एक से दो दिन में केंद्र सरकार को इसका समर्थन दे देगी। हालांकि अभी नाम लेना सही नहीं होगा क्योंकि अभी कई पार्टियां हैं जो इस पर विचार विमर्श कर रही है। विधि आयोग को चिट्ठी लिख दी गई है केंद्र के द्वारा कि अपने अपने प्रतिनिधियों को ढूंढकर UCC पर आम लोगों की राय लेनी जरूरी है और यही वजह है जिस तरीके से तमाम तैयारियां चल रही हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जल्द ही लोकसभा चुनाव से पहले इसका ऐलान, इसको लागू करने का ऐलान कर दिया जाएगा। इसके साथ ही जिस तरीके से बहुमत की बात की जा रही है, देखते हैं आगे कौन-कौन सी और पार्टियां हैं जो विरोधियों को चुप कराने का काम करती है UCC पर। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी ने समर्थन दिया है, एक तगड़ा झटका, क्योंकि बहुत बड़ा चेहरा, बहुत दलितों की महागुरु कही जाती हैं, और जिस तरीके से इन्होंने यूपी की सत्ता पर अपनी सीटों को कायम करके इतने साल राज किया है, मायावती का समर्थन देना उत्तर प्रदेश की राजनीति में जरूरी था। और जिस तरीके से केंद्र सरकार को यह समर्थन देने का ऐलान हुआ है, इससे कहा जा रहा है कुछ नहीं, लोकसभा चुनाव में केंद्र सरकार के रिपीट होने की चांसेस है, क्योंकि रास्ता साफ होता जा रहा है। तो आपकी जो भी राय हो जरूर कमेंट करें। मैंने आपको पूरे विस्तार से बता दिया है मायावती का समर्थन, और इधर पीयूष गोयल ने Congress को कहा कि Congress बौखला गई है, कानून को लागू नहीं होने देना चाहती है। जो भी राय हो जरूर कमेंट करें। बहुत शुक्रिया आपका The News से जुड़ने के लिए।